श्री भक्तमाल में भक्ति से भगवान जी को वश में करने वाले भक्त अपने पुत्र को विष देने वाली दो भक्तिमती नारियाँ। एक राजा बड़ा भक्त था। उसकी यहाँ बहुत से साधु संत आते रहते थे। राजा उनकी प्रेम से सेवा करता था। एक बार एक महान संत अपने साथियों समेत पधारे। राजा का सत्संग के कारण उनसे बड़ा प्रेम हो गया। वे संत राजा के यहाँ से नित्य ही चलने के लिए तैयार होते, परंतु राजा एक ना एक बात उत्सव आदि कह करके प्रार्थना करके उन्हें रोकता और कहता कि प्रभु, आज रुक जाइए, कल चले जाइएगा। इस प्रकार उनको एक वर्ष और कुछ मास बीत गए। एक दिन उन संतों ने निश्चय कर लिया कि कल हम अवश्य ही चले जाएँगे। राजा के रोकने पर किसी भी प्रकार से नहीं रुकेंगे, ये जान करके राजा की आशा टूट गई। वह इस प्रकार व्याकुल हुआ कि उसका शीर छूटने लगा। रानी ने राजा से पूछ करके सब जान लिया कि राजा संत वियोग से जीवित नहीं रहेगा। तब उसने संतों को रोकने के लिए पुत्र को विष दे दिया, क्योंकि संत तो स्वतंत्र हैं, इन्हें कैसे रोक कर रखा जाए, इसका और कोई उपाय नहीं है। प्रातःकाल होने से पहले ही रानी रो उठी, अन्य दासियाँ भी रोने लगी। राजपुत्र के मरने की बात फैल गई, राजमहल में कोलाहल मच गया। संत ने सुना तो शीघ्र ही राजभवन में प्रवेश किया और जाकर के बालक को देखा, उसका शीर विष के प्रभाव से नीला पड़ गया था, जो इस बात का साक्षी था कि बालक को विष दिया गया है। महात्मा जी ने रानी से पूछा कि सत्य कहो, तुमने ये क्या किया? रानी ने कहा, आप निश्चय ही चले जाना चाहते थे और हमारे नेत्रों को आपके दर्शनों की अभिलाषा है, आपको रोकने के लिए ही ये उपाय किया गया है। राजा रानी की ऐसी अद्भुत भक्ति को देख करके वे महात्मा जोर से रोने लगे। उनका कंठ गदगद हो गया। उन्हें भक्ति की इस विलक्षण रीति से भारी सुख हुआ।
इसके बाद महात्मा जी ने भगवान जी के गुणों का वर्णन किया और उस बालक को जीवित कर दिया। उन्हें वह स्थान अत्यंत प्रिय लगा। अपने साथियों को जो जाना चाहते थे, उन्हें विदा कर दिया और जो प्रेम रस से मगन संत थे, वे उनके साथ ही रह गए। इस घटना के बाद महात्मा जी ने कहा कि अब यदि हमें आप मार कर भगाएँगे तो भी हम यहाँ से नहीं जाएँगे। श्री प्रियादास जी भक्तिमयी रानी की इस अलौकिक संत निष्ठा का अपनी कविताओं में इस प्रकार वर्णन करते हैं। भक्तन के हित सुत विश्व दियो उभय बाइक, कथा सरसाई बात खोली के बताई के भयो एक भूप, ताके भगत हूँ अनेक आवे, आयो भक्त भूप तासो लगन लगाई। नित ही चलत ए पे चलत चलन न देत राजा, बित्यो बरस मास कहें भोर जाइए, गई आस टूटी तन छूटी बेकी रीति, भई लई बात पूछी रानी सभी ले जाने। दियो सुत विष रानी जानी नृप जीवे, नहीं संत है स्वतंत्र सो इन्हीं ही कैसे राखिए। भय बिन भोर वधु शोर करी रोए उठी, भोए गई रावले में सुनी सदु बाखिए। खोली डारी कटी पट भवन प्रवेश कियो, लियो देखी बालक को नील तनु साखिए। पूछियो भूप ते आसू जो साचे कहीं कियो कहा, कहीं तुम चलियो चाहो नैन अभिलाखिए। छाती खोली रोए किहूँ बोली ना आवे, मुख सुख भयो भारी भक्ति रीति कछु न्यारिये। जानियो ना जाति जाति पाति को बिचारी, कहा अहो रस सागर सो सदा उर धारिये। हरि गुण गाए साखी संत नि बताए, दियो बालक जीवाए लागी ठौर वह प्यारिये। संग के पठाए दिए रहे वेजे भिजे हिये, बोले आप जाऊँ जो ना मारे के बिडारी। आगे प्रसंग है, महाराष्ट्र के राजा महीपति राव जी परम भक्त थे। उनकी कन्या कहन्नाड के राजा राम राय के साथ ब्याही थी, लेकिन घर के सभी लोग महाअभक्त थे। भक्ति में वातावरण में पलने वाली उस राजपुत्री का मन घबराने लगा। अंत में जब उसे कोई उपाय नहीं सूझा तो उसने अपनी एक दासी से कह दिया कि इस नगर में जब कभी भगवान जी के प्यारे भक्त आए तब मुझे बताना। एक दिन देवयोग से उस नगर में साधुओं की श्री ज्ञान देव जी की जमात आई। उनके आने का समाचार दासी ने उस राजपुत्री को दिया। अब उस भक्ता से संत दर्शन कैसे सहन होता? उसने अपने पुत्र को विष दे दिया, वह मर गया। अब वह राजकन्या तथा दूसरे घर के लोग रोने तथा विलाप करने लगे। तब उस भक्ता ने व्याकुल होकर के उन लोगों से कहा कि अब इसके जीवित होने का एक उपाय है, यदि वह किया जाए तो पुत्र अवश्य जीवित हो सकता है। रोते रोते सबों ने कहा, जो भी उपाय बताओगी उसे हम करेंगे। तब उस बाई ने कहा कि संतों को बुला लाइए। उन लोगों ने पूछा कि संत कैसे होते हैं? इस बार भक्ता ने कहा कि ये दासी मेरे पिता के घर में संतों को देख चुकी है, कैसे होते हैं, कहाँ मिलेंगे आदि सब बातों की कोई यह बताएगी। पूछने पर दासी ने कहा कि आज इस नगर में कुछ संत पधारे हैं और अमुक स्थान पर ठहरे हैं। वे दासी राजा को साथ लेकर के चली और संतों से बोलना सिखा दिया और कहा कि उनको देखते ही पृथ्वी पर गिर करके साष्टांग दंडवत प्रणाम करते हुए उनके चरणों को पकड़ लीजिएगा। राजा ने दासी के कथन के अनुसार ही कार्य किया। शोकवास राजा की आँखों से आंसुओं की धारा बह रही थी, परंतु उस समय ऐसा लगा कि मानो ये संत प्रेम वश रो रहे हैं। सहज विश्वासी उन संतों ने भी विश्वास किया कि ये लोग प्रेम से रुदन कर रहे हैं। राजा ने प्रार्थना की कि हे प्रभु, मेरे घर पधार करके उसे पवित्र कीजिए। राजा की विनती स्वीकार करके संत जन प्रसन्नतापूर्वक उनके साथ चले। दासी ने आगे ही आकर के भक्ता रानी को साधुओं के शुभ आगमन शुभ आगमन की सूचना दे दी। वह रानी पौरी में आकर के खड़ी हो गई। संतों को देखते ही वह उनके चरणों में गिर पड़ी और प्रेमवश गदगद हो गई। आँखों में आँसू भर करके धीरे से बोली, आप लोग मेरे पिता माता को जानते ही होंगे, क्योंकि वे बड़े संत सेवी हैं। आप लोगों का दर्शन पा करके आज ऐसा मन में आता है कि अपने प्राणों को आपके श्री चरणों में निछावर कर दूँ। उन भक्त रानी की अति विशेष प्रीति देख करके संत जन अति प्रसन्न हो गए और बोले कि तुमने जो प्रतिज्ञा की है वह पूरी होगी। राजमहल में जाकर के संतों ने मरे हुए बालक को देखकर जान लिया कि इसे निश्चय ही विष दिया गया है। उन्होंने भगवान जी का चरणामृत उनके मुख में डाला। वह तुरंत जीवित हो गया। इस विलक्षण चमत्कार को देखते ही राजा एवं उसके परिवार के सभी लोग भी जो भक्ति से विमुख थे, सभी ने संतों के चरण पकड़ लिए और प्रार्थना की कि हम लोग आपकी शरण में हैं। तब संतों ने उन सभी को दीक्षा दे करके शिष्य बनाया, उन लोगों को वैष्णव बना करके बनकर संतों की ऐसे प्रेम से सेवा करना आरंभ कर दिया, जिसे देख करके लोग प्रेम विभोर हो जाते थे। श्री प्रियादास जी रानी की संत निष्ठा की इस घटना का अपने कविता में वर्णन करते हुए कहते हैं, सुनो चित्त लाई बात दूसरी सुहाई ही है, जिए जग माही जीलो संत संग कीजिए, भक्त नृप एक सुता बेआई, जो अभक्त महा जाके घर मांझ जन नाम नहीं लीजिए। पलियो साधु सीथ सो शरीर दृग रूप पले, जीव चरणामृत के स्वाद ही सो भीजिए। रहियो कैसे जाए अकुलाए न बसाए, कछु आवे पुर प्यारे तब विष सुत दीजिए। आए पुर संत आई दासी ने जनाई कही, सही कैसे जाई सुत विष लेके दियो है। गे वाक्य प्राण रोए उठी किल कानी सब, भूमि गिरे आनी टूक भेव जात ही है। बोली अकुलाए एक जीव को उपाय जो पे, कियो जाए पिता मेरे केयो वार कियो है।
कहे सोई करे दृग भरे लियावो संतन को, कैसे होत संत पूछ्यो चेरी नाम लियो है। चली रे लिवाई चेरी बोली बे सिखाए दियो, देखी के धरनी परी पाए गही लीजिए। कीनी वही रति कनी वही रीति दृग धारा मानी प्रीति संत करो यो प्रतीति ग्रह पावन को कीजिए। चले सुख पाए दासी आगे ही जनाए, जाए आए ठाडी पैरी पाए गहे मति भीजिए। कही हरे बात मेरे जानो पिता मात, मैं तो अंग में ना माती आज प्राण वारी दीजिए। रिझी गए संत प्रीति देखी के अनंत कह्यो होएगी जो वही जो सो प्रतिज्ञा तय जो करी है। बालक निहारी जानी विष निर्धार दियो, दियो चरणामृत को प्राण संज्ञा धरी है। देखत विमुख जाए पाए तत्काल लिए, किए तब शिष्य साधु सेवा मति हरि है। ऐसे भूप नारी पति राखी, सब साखी जन रहे अभिलाखी, जो पे देखो याही खरी है।